यह update crosshair के उपर है यह बटन आपने देखा ही होगा इसको on करने के लिए free fire वालों ने आपको बताया होगा लेकिन आप on करने के बाद आपको पता नहीं चला होगा यह होता क्या है इसे ठीक है तो चलो मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले यह देखो पराना वाला crosshair crosshair इसको कहते है जो बीच में आपको circle दिखता है इसको crosshair कहते है तो यहां पर देखो पहले क्या होता था normal हमारा cut cut करके दिखता crosshair ठीक है और जब हम लोग गोली चलाते थे और गन रिलोड पे लाते थे देखो मैंने थोड़े से गोली चलाई और जब गन रिलोड पे लाते तो हमारा कोई effect नहीं दिखता है बस हम लोग को गन रिलोड हो जाता है ठीक है अब free firewall ने क्या update दिया है कि जैसे ही आप गन रि और कैसी यूज करेंगे सबसे पहले देखो आपको assistance में आपको एक reload process progress on crosshair का आपको बटन दिख रहा होगा ठीक तो इसको आपको by default हो सकते आप में on भी होगा या फिर हो सकता off भी होगा तो आपको इसको on कर लेने मैंने इसको on कर लिया अब नीचे चलो नीचे चलने के ब पहले से effect पता चल जाएगा और अगर classic select है तो आपको new पे select कर लेने ठीक है मैंने select new पे कर लिया अब देखो क्या होता है जैसी मैं इसको cut करता हो तो हमारा crosshair जो पहले cut cut दिख रहा था अब भी पूरा circle हो चुका है जो की बहुत अच्छा दिख रहा है अब इसमें देखो जैसे आप fist select करते हो तो एकदम छोटा हो जाएगा मतलब बहुत ही मस्त दिख रहा है ठीक है और जब आप gun select करते हो तो यह थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा अब देखो आप जब SMG gun लोगे तो आपका crosshair इसी तरीके से दिखेगा लेकिन अगर आप shotgun लेते हो तो आपका crosshair change हो जाएगा पहले की तरह cut cut दिखेगा आपको ठीक है तो यह क्यों किया मेरेको नहीं पता लेकिन मैंने बता दिया जैसी होता है अब देखो आप मैं reload जब gun करूंगा तो किस तरीके से effect हम लोग को देखने को मिलेगा जैसे मैंने एक दो गोली चला दिया अब reload करता हो तो देखो ऊपर में reload का symbol आपको दिखेगा देखो ठीक है तो यही ता यार और ज्यादा कुछ है नहीं तो अगर आपको नहीं पता तो वीडियो को लाइक कर देना और पता होगा तो comment करके बता देना कि मेरेको पता था ठीक है तो हो सके चैनल को subscribe कर लेना अगर नहीं करके